दोस्तों, हॉलीवुड की तरफ से नई वेब सीरीज आई है जिसका नाम है Citadel, जो बहुत सारे महीनों में लोगों का अटेंशन पाने में सफल रह चुकी है। अटेंशन की पहली वजह तो इस वेब सीरीज में दिखने वाली देसी गर्ल अपनी प्रियंका चोपड़ा है। दूसरी वजह इस शो के डायरेक्टर रूसो ब्रदर, जिन्होंने इसके पहले एवेंजर जैसी फिल्मों का निर्माण किया है। और तीसरी वजह है इंटरनेशनल स्पाई थ्रिलर का हाई वोल्टेज ड्रामा। पिछले कुछ सालों में देश विदेश में जो भी स्पाई स्टोरीज आई है, उसमें जो भी खुफिया एजेंसी आई है वो देश दुनिया को बचाने से बेहतर खुद को बचाने के टेंशन में जी रही है। फिर वो ईथन हंट वाला मिशन इम्पॉसिबल की फ्रेंचाइजी हो या जेम्स बॉन्ड वाली ब्रिटिश सीक्रेट सर्विस हो। यहाँ पे इस शो का नाम है Citadel, इसका मतलब होता है एक किला। यहाँ पे इस शो की कहानी इसी किले की यानी कि एक सीक्रेट एजेंसी के पतन से शुरू होती है। Citadel की शुरुआती ही पंद्रह मिनट में Citadel के दो टॉप एजेंट एक ट्रेन को ट्रेस करते हुए दिखाई देते हैं और आधा एपिसोड खत्म होते होते आपको ये बात समझ में आती है कि आपको पिछली सारी स्पाई यूनिवर्स की मूवीज याद आने वाली है। प्रियंका चोपड़ा ने इस वेब सीरीज में नाडिया सिंह इस फीमेल स्पाई का किरदार निभाया है, जो अभी भी पचास साल पुराने काम करके अपने टास्क पूरे कर रही है। अपने टारगेट को हुस्न के जाल में फंसाकर उससे इंफॉर्मेशन निकालना यही उसका मेन टास्क होता है। इस हुस्न अदाई के साथ साथ नाडिया को एक्शन करने का भी मौका मिला है। प्रियंका चोपड़ा के फाइट सीन्स भी बहुत ही दमदार है। नाडिया के साथ साथ इस ट्रेन पे और एक एजेंट मौजूद है जिसका नाम है मेसन केन, जिस किरदार को Richardmaiden इस अभिनेता ने निभाया है। इन दोनों का और भी एक साथी है जो है बर्नार्ड ओलिक, जो एक रूम में बैठकर उन्हें सभी कोऑर्डिनेटर्स की बातें बता रहा है। केन और नाडिया की केमिस्ट्री उतनी जानदार है जितनी की पार्टी में मिले हुए दो एक्स लवर की होती है। उसी ट्रेन का आगे जाके एक्सीडेंट होता है। इस पूरे प्लान के पीछे एक बड़ा ही क्राइम सिंडिकेट होता है। ये पूरी घटना घटने के बाद में कहानी सीधा आठ साल का जंप ले लेती है। अब केन एक सीधा साधा आदमी बन चुका है, एक मध्यम वर्गीय लाइफ जी रहा है। उसे पिछला कुछ भी याद नहीं है, ना वो कुछ याद रखना चाहता है। ये तो स्पाई थ्रिलर वेब सीरीज है, इसमें उसका पास्ट याद दिलाने के लिए उसका दोस्त बर्नार्ड वहाँ पहुँच जाता है। साथ ही उसके साथ में एक सूटकेस टाइप का डिवाइस भी होता है जिसमें एजेंट्स की मेमोरी भरी पड़ी होती है। बर्नार्ड उन्हें ये यकीन दिलाता है कि Citadel की वो ही आखिरी वंशज बचे हुए हैं। हालांकि कहानी में ट्विस्ट क्रिएट करने की जरूर कोशिश की गई है, लेकिन मामला फिर से वही जंगल में हम दो शेर वाला हो जाता है। शो इंटरनेशनल है, इसके कई सारे सीजन भी प्लान हो चुके हैं, तो ये Citadel का मामला अभी तो ख़त्म नहीं होने वाला है। स्पाई थ्रिलर कहानी में सबसे दिलचस्प बात यही होती है कि दर्शक कुछ समय बाद हर एक सीन को, हर एक ट्विस्ट को डिकोड करना चालू कर देते हैं और तभी सारा मज़ा बस इसी बात का रह जाता है कि जो घट रहा है वो कैसे घट रहा है।
ये एक फिल्में बनाने का ऐसा माध्यम है जहाँ पे मेकर्स स्क्रीन पे कुछ भी बेमतलब का इलॉजिकल दिखाए तो दर्शक उसमें कुछ न कुछ तो लॉजिक लगा ही लेते हैं। यानी कि स्क्रीन पे जो दिख रहा है वो इलॉजिकल हो ही नहीं सकता है और स्पाई थ्रिलर की फिल्मों में तो ये असंभव सी बात है। स्पाई थ्रिलर वाली फिल्मों ने लोगों का ब्रेन वॉश इस तरह से करके रखा है कि लोग इसके आघात से उबर ही नहीं पाए हैं। और ऐसी सिनेमैटिक लिबर्टी मिलने के बाद में स्टोरी कम से कम ऐसे ट्विस्ट और टर्न वाली हो जिसका लोगों को थोड़ा भी पता न चल पाए। और Citadel ये वेब सीरीज इसी मामले में पूरी तरह से चूक जाता है। पहला एपिसोड पूरा होते होते इनका पूरा प्लान सभी को क्लियर हो जाता है। सिटाडेल्स के मेकर्स ने इस शो के पहले दो एपिसोड इस शुक्रवार को रिलीज कर दिए हैं, जिसका रन टाइम लगभग 40 से 45 मिनट का है और बाकी के चार एपिसोड हर एक हफ्ते में रिलीज कर दिए जाएंगे। गेम ऑफ थ्रोन इस शो से सबसे ज़्यादा पॉपुलर हो चुके Richardmaiden को आगे का जेम्स बॉन्ड के रूप में देखने के लिए उनके फैंस सबसे ज़्यादा उत्साही हैं। लेकिन अगर Citadel का उनका काम देखा जाए तो ये बात मुमकिन ही नहीं लगती है। दुनिया खतरे में है और how it's possible इसी एक्सप्रेशन से वो अगर आगे के किरदार करते रहेंगे तो जेम्स बॉन्ड का किरदार तो उन्हें मिलने से नहीं रहा है। हॉलीवुड जाने के बाद में प्रियंका को ऐसे रोल में देखना बहुत ही अच्छा लगता है। देसी गर्ल का विदेशी अंदाज बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। इस किरदार के लिए प्रियंका को अलग अलग भाषाएं और उन्हें अलग अलग एक्सेंट में बोलने का है। नाड़े की इस किरदार के लिए प्रियंका लगभग डॉन और ऐतराज जैसे किरदारों का स्वैग लेकर चल रही है ऐसा लगता है। एक्शन सीन्स और फाइट सीन में उन्हें हल्के में मत लेना, ये एटीट्यूड बहुत ही सही सही साबित होता है। चेयर पर बैठे बैठे सुपर इंटेलिजेंस का काम करने वाले स्टैनली भी बहुत ही ज़बरदस्त अंदाज में दिखाई देते हैं। किरदार को भी बिना किसी रिसर्च के ऐसे ही जल्दी जल्दी में लिखा गया ऐसा लगता है। Kingsman, Mission Impossible, Jason Bourne जैसी कहानी को अगर निचोड़ देख लिया जाए तो Citadel की कहानी निकल कर आती है। मतलब इस वेब सीरीज़ के पहले के दो एपिसोड में हमने तो यही बस देखा है और आगे के एपिसोड में भी इसकी ही उम्मीद कर सकते हैं। Citadel ये वेब सीरीज़ के पहले के दो एपिसोड देखने के बाद में आपको क्या लगता है प्लीज़ कमेंट करके बताना। मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नए review के साथ में और एक नई फिल्म के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।